हे एवरीवन, रिसेंटली हमने न्यूज़ में देखा उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट ने halal certified product को बैन कर दिया है, चाहे वो फूड प्रोडक्ट हो, मेडिकल प्रोडक्ट हो या फिर कॉस्मेटिक प्रोडक्ट हो। तो बेसिकली halal certification क्या होता है, आप लोग ने इस्लामिक लॉ के बारे में सुना होगा, वहाँ पर दो शब्दों का इस्तेमाल किया जाता है, halal एंड हराम। halal का मतलब होता है जिन चीज़ों की परमिशन हो और हराम का मतलब है जिन चीज़ों की परमिशन ना हो। फॉर एग्जाम्पल, अल्कोहल कंज्यूम करना इस्लामिक लॉ के अकॉर्डिंगली हराम होता है। तो ये सर्टिफिकेशन बेसिकली कंज्यूमर को अश्योर करता है कि आप जिस प्रोडक्ट को इस्तेमाल कर रहे हो उसमें किसी भी प्रकार के हराम सब्सटेंस का इस्तेमाल नहीं किया गया है। इसलिए इस सर्टिफिकेशन की शुरुआत 1974 में की गई थी। पहले केवल ये सर्टिफिकेशन मीट के लिए आया था, बाद में इसे food product, medical product and cosmetics में इंट्रोड्यूस किया गया। तो यहाँ पे गवर्नमेंट का कहना है कि इन प्रोडक्ट्स का या इन सर्टिफिकेशन का गलत तरीके से इस्तेमाल हो रहा है एक पैरेलल इकोनॉमी को रन करने के लिए, इसलिए इसे बैन करने की बात की गई है। कैसी लगी आपको इन्फॉर्मेशन बताइएगा कमेंट सेक्शन में। मोर अपडेट के लिए जुड़े रहिए parcham classes के साथ।